नमस्कार दोस्तों, मैं विकास गौड़, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल मैं देख रहा हूं, मैं काफी टाइम से इस बात को नोट कर रहा हूं कि हमारे ग्रुपों में जो खबर डाली जाती है वो ज्यादातर वो खबर तेजी से डाली जाती है जो काफी ज्यादा हमें नुकसान पहुंचा सकती हैं। जैसे आ, हसन के बारे में रिपोर्ट डाली गई थी कि हसन में काफी ज्यादा बुवाई हो रही है, उसके बारे में भी हमने आपको बताया कि इतनी कोई वहां पे गड़ाई नहीं हो रही है, कोई बुवाई नहीं हो रही है। फिर दोस्तों आपको पाकिस्तान एक्सपोर्ट हो रहा है या कहीं पे भी एक्सपोर्ट हो रहा है, इसकी खबर डालते हैं, वो भी हमने बताया कि ऐसी कोई खबर नहीं है। फिर दोस्तों ऊना होशियारपुर में बुआई हो गई है, वहाँ हालत ये है वो है, मतलब सारे कुछ आपके लिए बताया गया, तो इसके बारे में भी हमने आपको बताया। तो ये तीनों जो आपके लिए खबर थी वो तीनों ही बिल्कुल हमने खारिज की हैं और आपके लिए बिल्कुल सच बताया हमने। लेकिन दोस्तों मैं एक चीज देख रहा हूँ कि अभी जैसे साउथ में बहुत जबरदस्त तेजी है, इसके बारे में किसी भी ग्रुप पे कोई भी खबर नहीं है कि साउथ में भाई ये तेजी बनी हुई है, तो आप अपने आलू को अपने हिसाब से देख सकते हो, बिल्कुल ऐसी कोई खबर नहीं है। हाँ, अगर साउथ में आज कोई तेजी से गिरावट हो जाए तो उसकी खबर तेजी से डाली जाएगी। अब दोस्तों साउथ में तो इस समय तेजी है, लेकिन आगरा के किसानों को उसका फायदा भी मिल रहा है, लेकिन उस तेजी से काफी किसानों को आज भी फायदा नहीं मिल पा रहा है। इस बात को मैं जरूर कहना चाहूंगा, क्योंकि जो जूट के पैकेट काफी लोगों के पास होते हैं, ये जरूरी नहीं है कि हर किसान का आलू साउथ में ही जा रहा हो, क्योंकि काफी किसानों का आलू तुम्हारे जयपुर या तुम्हारे मुंबई मंडी तक ही रह जाता है, तो उन किसानों को पैसा अच्छा नहीं मिल पा रहा है। और कुछ कोल्ड वाले भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं, उनकी वजह से भी नहीं मिल पाता है। वो कुछ अपने कोल्ड में ऐसे व्यापारी रखें जो दूर तक का उनका माल लेके जा सके, जिससे कुछ किसानों को फायदा मिले। कम से कम उनके में एक व्यापारी ऐसा होना चाहिए जो बहुत दूर तक की मंडी करता हो, जिससे एक व्यापारी से ही कोल्ड का ऐसा लगता है कि माहौल अच्छा बन जाता, मतलब ये कह सकते हैं। अब दोस्तों साउथ में तो जबरदस्त तेजी है, लेकिन मुंबई और तुम्हारे इधर की साइड काफी मतलब गिरावट देखी जा रही है, पहले से भी मंडी टूट गई है। लेकिन इसका कुछ लोगों का कहना है कि इसमें त्योहार की वजह से या वहां पे कुछ अभी डिमांड की कमी हो गई है, जैसे गणेश चतुर्दशी थी जो, उसकी वजह से हो सकता है ये दो तीन दिन बाद वहां पे थोड़ा फर्क जरूर पड़ेगा, ये बताया जा रहा है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि वहां पे जो आलू पहुंच रहा है मुंबई में, जो अच्छी क्वालिटी का माल है वो तो सीधा जा रहा है साउथ के लिए, यानी चेन्नई हुआ, बेंगलोर हुआ या तमिलनाडु हुआ, लेकिन जो लो क्वालिटी के यानी सेकंड नंबर के जो माल है वो रह रहे हैं मुंबई मंडी में। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, हर जगह के कोल्ड हैं, हर जगह से व्यापारी अपना अपना माल उठा रहे हैं, इस हिसाब से वो हर जगह बेच रहे हैं। अब जो व्यापारी भाई मुंबई ले आने वाला है तो वो किसी भी कोल्ड से ले ले, वो अपना आपके आलू को वो सही रेट में क्यों लेगा भाई, मुझे बताइए। वो मंडी वाले ही रेट में लेगा ना, जो मंडी में अगर बीस रुपए किलो आलू बिक रहा है तुम्हारे मुंबई में, तो वो आपका आलू उसी हिसाब से खरीदेगा। तो अब साउथ में तेजी है तो वो तेजी वाले व्यापारी अलग तरीके से खरीदते हैं, कुछ ऑर्डर पे भी भेजते हैं, वो बात अलग है। तो दोस्तों आज भी ये है कि अगर आज साउथ में तेजी है तो कुछ लोग आज भी मेरे हिसाब से ये सोच रहे होंगे कि आलू अभी और तेज होगा। भाई साउथ में इस समय सैंतीस स्थान में पच्चीस रुपए से ऊपर ही चल रहा है ज्यादातर मंडियों में। अब इससे भी तेज आप अगर सोच रहे हो और आलू नहीं बेचना चाह रहे हो तो ये भाई आपका है, आप अपने आलू को कैसे भी कर सकते हो, कैसे भी बेच सकते हो। लेकिन हमारी तो दोस्तों ये है कि हल्का हल्का थोड़ा बहुत जरूर बेचना चाहिए, हर रेट में आलू को बेचना चाहिए। तेजी आए तो तेजी में थोड़ा दस बीस रुपए कम में भी अगर बिक रहा है तो भी बेचना चाहिए।
एवरेज तभी निकल के आता है। अगर हर आलू को हम तेजी में बेचेंगे तो ऐसे कभी नहीं बेच पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ये तो हुई एक छोटी सी बात थी जो कि मैंने आपको बताई है, क्योंकि ग्रुपों में मैं देख रहा हूँ आलू की तेजी के बारे में कोई भी आ, मतलब खबर नहीं थी, इसके बारे में मैंने आपको बताया। और दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, आपके लिए हम समय समय पर खबर दे ही रहे हैं और जल्दी आपके लिए एक रिपोर्टिंग की खबर मैं देने वाला हूं। और मैं सोच रहा हूं दोस्तों इस समय रिपोर्टिंग की जो खबर है मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज दूंगा आपके लिए, उसके बाद मतलब बताया करूंगा वीडियो में। तो दोस्तों फिलहाल की अगर स्थिति की बात करें तो अब बात कर लेते हैं तुम्हारे आजादपुर मंडी या तुम्हारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में शुगर फ्री आलू की डिमांड ज्यादा रहती है और इधर के किसान के पास शुगर फ्री आलू ही रहता है। अब उनकी भी बात करें तो दोस्तों शुगर फ्री में अभी ऐसा कोई नहीं ब, मतलब बदलाव आ रहा है। लेकिन दोस्तों अब इसमें एक हमें भी एक मतलब बेनिफिट ये हो सकता है कि अभी कोल्ड में जो निकासी है उसमें काफी ज्यादा डाउन देखी गई है, यानी सितंबर के अब जो पहला हफ्ता लग गया है और इसमें जो निकासी है वो कोल्ड में काफी कम हो गई है, क्योंकि किसान भी अब ये देख रहे हैं जब आगरा में महंगा तो हमारे यहाँ पे भी आलू महंगा हो सकता है। तो दोस्तों ये चीज तो देख रहे हैं। और दूसरी बात, ज्यादातर किसान रुके पड़े हैं इस समय नौ दुर्गे या किसी भी मतलब त्योहार के ऊपर रुके पड़े हैं कि इसमें पचास सौ रुपए का उछाल आएगा मैं तो तब बेचूंगा। और दोस्तों ज्यादातर जो किसान हमसे जुड़े हुए हैं उन्होंने तो काफी फायदा भी लिया है और ज्यादातर उन्होंने आलू अपना सही रेट में बेच भी लिया है। तो दोस्तों वो तो अभी रुके हुए हैं, वो तो अभी नहीं बेचेंगे क्योंकि उन्होंने अगस्त में भी आलू बेचा है। तो अगस्त की दोस्तों अब तक की जो रिपोर्टिंग आ रही है हमारे पास, फिलहाल मैं आपको हिंट दे रहा हूं इसमें कि अगस्त के पंद्रह दिन पहले जो आलू नहीं बिका था वो बाद के पंद्रह दिन में आलू तेजी से बिका है और हर जगह जो अगस्त की निकासी सही बताई जा रही है। और दोस्तों मैं आपको अगर साउथ की मंडियों के भाव के बारे में जो बताऊंगा वो रिकॉर्ड तोड़ तेजी है, अगर उसके भाव को आप सुनोगे तो शायद हो सकता है यकीन भी नहीं मानो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आज आलू के भाव के बारे में। तो सबसे पहले मैं दोस्तों बात करूंगा पानीपत हरियाणा के बारे में। तो पानीपत की बात करें तो चिप्सोना बिक रहा है आठ सौ से नौ सौ रुपए पैकेट और सैंतीस बिक रहा है साढ़े छह सौ से लेके साढ़े सात सौ रुपए पैकेट और पुखराज ख्याति बिक रहा है छह सौ से सात सौ रुपए पैकेट। अब दोस्तों मैं सीधे बात करता हूँ delhi azadpur मंडी के बारे में। वहां पे दोस्तों एक से चौदह गाड़ी है आज की और इकतीस गाड़ी बैलेंस है, यानी बैलेंस भी ज्यादा बचा है कल का। सैंतीस साल की बात करूं तो लगभग सात सौ से सवा आठ सौ रुपए पैकेट है। इसमें दोस्तों वीआईपी से वीआईपी क्वालिटी आठ सौ सवा आठ सौ रुपए बिक रहा है, बाकी आलू दोस्तों आठ सौ से नीचे ही है वहां पे। और दोस्तों सूर्या की बात करूं तो चौरासी वाला बिक रहा है एक हजार से ग्यारह सौ रुपए पैकेट और तुम्हारे अलीगढ़ वाला बिक रहा है नौ सौ से लेके नौ सौ सत्तर अस्सी रुपए पैकेट तक। चिप्सोना की बात करें तो नौ सौ से साढ़े नौ सौ रुपए पैकेट बिक रहा है दोस्तों। और यही पे दोस्तों आप बात कर लेते हैं यूपी की कुछ मंडियों के बारे में। यूपी की अगर कानपुर की मंडी की बात करें तो कानपुर में दोस्तों हॉलैंड बिक रहा है पंद्रह से साढ़े सोलह रुपए किलो और सिंदूरी बिक रहा है पंद्रह से साढ़े सोलह रुपए किलो और ये गुल्ला बिका दोस्तों बारह से तेरह रुपए किलो। ज्यादातर सैंतीस स्थान का गुल्ला बारह से तेरह सौ रुपए किलो तक ही बिका है, ज्यादातर गुल्ले इतने रेट में बिके हैं। और सैंतीस स्थान में भी बात करें पंद्रह से सत्रह रुपए किलो। अब दोस्तों लखनऊ की बात करूं तो चिप्सोना बिक रहा है चौदह से अठारह रुपए किलो और फर्रुखाबाद में बिक रहा है दोस्तों चौदह से सोलह रुपए किलो। अब दोस्तों प्रयागराज की बात करें तो जी फोर बिक रहा है सोलह से अठारह रुपए किलो और टी सेवन बिक रहा है चौदह से पंद्रह रुपए किलो, सैंतीस स्थान बिक रहा है ग्यारह से चौदह रुपए किलो और पुखराज बिक रहा है दोस्तों चौदह से दस से चौदह रुपए किलो। अब दोस्तों जयपुर की बात करें तो जयपुर में दोस्तों शुगर फ्री आलू कम जाता है लेकिन जूट वाला ज्यादा जाता है वहां पे। तो सोलह से सत्रह रुपए किलो लगभग बिक रहा है वीआईपी क्वालिटी का। अब दोस्तों यहीं पे अगर बात करते हैं इंदौर के बारे में, मध्य प्रदेश के इंदौर की बात करें तो चिप्सोना बिक रहा है सोलह से सत्रह रुपए किलो, पुखराज बिक रहा है चौदह से सोलह रुपए किलो, ज्योति बिक रहा है पंद्रह से सोलह रुपए किलो। अब दोस्तों उज्जैन की बात करें तो एल आर बिक रहा है चौदह से सोलह रुपए किलो और ज्योति बिक रहा है पंद्रह से सत्रह रुपए किलो। अब दोस्तों आपको एक बात बताऊं, ज्यादातर मंडियों में आपने देखा होगा ज्यादा कोई बड़ा अंतर नहीं है जो मैंने आप आज अभी आपको रेट बताए। अगर मुंबई की और पुणे की बात करें तो पुणे में बिक रहा है दोस्तों बीस से इक्कीस रुपए किलो वीआईपी क्वालिटी का, और लो क्वालिटी का आलू बिक रहा है सोलह से उन्नीस रुपए किलो। और मुंबई में बिक रहा है दोस्तों सोलह से अठारह उन्नीस रुपए किलो वीआईपी क्वालिटी का बिक रहा है, ज्यादा कोई उछाल नहीं देखा जा रहा है। बताया ये जा रहा है कि मुंबई में जो इस समय गिरावट है उसकी वजह से काफी मतलब त्योहार है, जो वहां पे गणेश चतुर्दशी का जो कार्यक्रम चल रहा है उसकी वजह से भी थोड़ी गिरावट देखी जा रही है। लेकिन दोस्तों देखते हैं दो चार दिन में इसमें क्या हो सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं साउथ की मंडियों के बारे में। दोस्तों साउथ की सबसे पहले मैं बात करूंगा मैसूर मंडी के बारे में, क्योंकि मैसूर मंडी में दोस्तों जो आलू बिक रहा था वो तुम्हारे मुंबई के रेट में बिक रहा था। ये मान लीजिए बीस से इक्कीस रुपए किलो तक आलू अच्छा क्वालिटी का बिक रहा था, लेकिन आज की डेट में वहां पे आलू का रेट है चौबीस से पच्चीस रुपए किलो। दोस्तों बहुत अच्छी क्वालिटी, मतलब बहुत अच्छा रेट वहां पे मिल रहा है किसानों को। और दोस्तों बेंगलोर की बात करें तो यूपी की लगभग बीस गाड़ी है और बीस बाईस से छब्बीस रुपए किलो बिका है बेंगलोर में। बहुत जबरदस्त मतलब अच्छी तरह आलू बिक रहा है। इंदौर की बात करें तो इंदौर का लगभग दोस्तों आठ गाड़ी है बेंगलोर में और चौबीस से छब्बीस रुपए किलो बिका है। और हसन की बात करें तो दोस्तों बारह हजार पैकेट हैं बेंगलोर में हसन के और लगभग बाईस से लेकर अट्ठाईस रुपए किलो आलू वहां पे बिका है। और मथुरा मंडी की बात करें तो यूपी की छह गाड़ी हैं और अट्ठाईस से बत्तीस रुपए किलो बिका है वहां पे। और दोस्तों चेन्नई की बात करें तो यूपी का लगभग सोलह गाड़ी है और पच्चीस से अट्ठाईस रुपए किलो। और इंदौर की बात करें तो इंदौर की दो गाड़ी हैं सत्ताईस से अट्ठाईस रुपए किलो। और हसन की पांच गाड़ी हैं लगभग चौंतीस से अड़तीस रुपए किलो लगभग आलू बिका है। अड़तीस रुपए किलो दोस्तों बहुत होता है। मेट्टुपालम की बात करें तो बीस से छब्बीस रुपए किलो। अब दोस्तों आपने इसमें दो तीन बात नोट की होंगी कि कुछ मंडियां ऐसी है जहां पे आलू हाई रेट में बिक रहा है, लेकिन उनके रेट आपको ग्रुपों पे नहीं मिलेंगे। कारण यही है दोस्तों कि जब भी ज्यादा जबरदस्त तेजी आती है तो उसको छुपाया जाता है। और मैंने आपको लाइव में भी बोला था, काफी वीडियो में बोलता चला आ रहा हूं इस बारे में। और दोस्तों गुजरात के रेट के बारे में भी जान लेते हैं। सूरत की बात करें तो अठारह से इक्कीस रुपए किलो, अहमदाबाद की बात करें तो सोलह से सत्रह रुपए किलो पुखराज बिक रहा है वहां पे, बादशाह बिक रहा है उन्नीस से चौबीस रुपए किलो और चिप्सोना बिक रहा है बीस से पच्चीस रुपए किलो। राजकोट की बात करें तो अठारह से इक्कीस रुपए किलो। तो दोस्तों ये तो रहे आज के आलू के भाव। तो दोस्तों अगर हम शुगर फ्री आलू की बात करें तो यहाँ पे कोई भी बदलाव या कोई भी रेट में आपको दिख रहा है कि कोई भी बढ़त नहीं देखी जा रही है। और अभी जो फायदा मिल रहा है केवल जूट के आलू में ही मिल रहा है और वो भी तुम्हारे आगरा के किसानों को मिल रहा है। ज्यादातर जूट के काफी जगह रखते हैं, वहां पे नहीं मिल रहा है और लोगों को। जैसे मैं मथुरा की बात करूं या मुरसान की बात करूं, हाथरस में भी काफी कोल्ड ऐसे हैं जहाँ पे जूट का आलू रहता है, तो उनको फायदा नहीं मिल रहा है। इसका कारण यही है कि मुंबई या तुम्हारे जयपुर में रेट ना होना। तो दोस्तों ये तो आज के आलू के भाव मैंने आपको बता दिए, काफी अच्छी जानकारी अगर लगी हो तो यार वीडियो को लाइक करना। और आने वाले टाइम में मैं आपके निकासी की जानकारी देने वाला हूं और काफी अच्छी अच्छी जानकारी हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट जरूर बताना। नमस्कार।